FITTERTV YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। चलिए दोस्तों, हाजिर है आपके सामने एक और एक जॉब की नोटिफिकेशन लेकर। फ़िलहाल ये जो जॉब का डिपार्टमेंट है ये दोस्तों Malabar cements Limited है, जिसका ऑफिशियल वैकेंसी का नोटिफिकेशन आप अपने सामने देख रहे हैं स्क्रीन पर। फ़िलहाल आपको ये जो नाम है ये एक प्राइवेट सीमेंट कंपनी टाइप का लग रहा होगा, लेकिन फ़िलहाल मैं आपको बता दूँ ये एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है जो कि केरला गवर्नमेंट के अंडरटेकिंग आता है। तो चलिए फ़िलहाल आगे आपको बताते हैं इसमें क्या डिटेल्स वगैरह हैं आप सभी के लिए। तो देखिए ज़्यादा जो है पोस्ट नहीं है इसमें। ज़्यादा पोस्ट से मेरा मतलब है कि इसमें कितनी सीटें हैं, कितनी वैकेंसी है, ये तो अभी इसमें लिखा हुआ नहीं है फ़िलहाल इस नोटिफिकेशन में। लेकिन यहाँ पे जो डेजिग्नेशन है वो तीन तरह के हैं। तो फ़िलहाल जो पहला डेजिग्नेशन है वो है असिस्टेंट इंजीनियर सिविल से। तो फ़िलहाल देखिए उसके आगे लिखा हुआ है, ये टेबल आपके सामने है, उसमें आपको दिख रहा होगा। तो असिस्टेंट इंजीनियर जो कि सिविल से है उसके लिए फ़िलहाल डिग्री इन सिविल इंजीनियरिंग मांगा है, यानी बीटेक वगैरह आपका होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग से। और अगर उसकी सैलरी वगैरह की बात करें तो देखिए sixty three thousand five hundred eighty rupees उसकी सैलरी हो जाएगी। और फ़िलहाल आपकी मैक्सिमम एज यहाँ पे थर्टी नाइन ईयर्स मांगी गई है, वो भी मैक्सिमम। और एक यहाँ पे मैं एक चीज़ बताना भूल गया हूँ, फ़िलहाल क्वालिफिकेशंस में एक चीज़ और लिखी है, मिनिमम थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको planning, supervision and execution of civil works in cement plant या प्रोजेक्ट्स में। तो फ़िलहाल तीन साल का आपको कम से कम इस ऑन पोस्ट ऑन जॉब आपका एक्सपीरियंस यहाँ पे ज़रूर मांगा जाएगा। आगे चलेंगे, देखिए वेलफेयर ऑफिसर की पोस्ट है। तो अगर आप ये नहीं जानते हैं कि वेलफेयर ऑफिसर क्या होता है तो देखिए मैं आपको बता दूँ, वेलफेयर ऑफिसर देखिए हर ऑर्गेनाइजेशंस में होते हैं। और तो इसमें होता क्या है, देखिए वेलफेयर ऑफिसर का टोटल काम ये होता है कि देखिए सरकार की तरफ से जो भी योजनाएँ निकलती हैं आप सभी वर्कर्स के लिए और या फिर आप डिप्लोमा वाले जो वर्कर्स होते हैं उन सभी के लिए, तो उनको आ, सारा फ़ायदा दिलाना, उस योजना का सीधा लाभ उन तक पहुंचाना, इस तरीके का काम होता है वेलफेयर ऑफिसर का। और अगर मान लीजिए कोई ऐसा योजना है जिसमें जिसके आप पात्र नहीं हैं या, या पात्र हैं भी लेकिन अगर उसमें से कुछ इशू आ रहे हैं तो उसको भी ठीक कराना, करेक्ट कराना, इस तरीके के कुछ काम होते हैं वेलफेयर ऑफिसर के। तो उसी के लिए ये पोस्ट है। देखिए तो यहाँ पे बताते हैं आपको, graduate from any recognised university और साथ ही साथ पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री भी होनी चाहिए, डिप्लोमा इन सोशल वर्क या सोशल साइंस, इस तरीके से काफ़ी सारी डिटेल्स लिखी हुई है, ये आप पढ़ सकते हैं आराम से। इसके बाद यहाँ पे भी तीन साल का मिनिमम पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। सैलरी की बात करें तो अप्रॉक्स सिक्सटी थाउजेंड सैलरी हो जाएगी और यहाँ पे थर्टी नाइन मैक्सिमम एज है यहाँ पे ईयर्स की। तो इस तरीके से है ये दोस्तों। आगे चलेंगे, देखिए लास्ट पोस्ट है हमारी माइस्त्री लिखा हुआ है यहाँ पे। तो फ़िलहाल यहाँ पे डिप्लोमा वाले बच्चों के लिए इस ये पोस्ट है, ये जॉब है। यहाँ पे सिविल इंजीनियरिंग से उनका डिप्लोमा होना चाहिए और मिनिमम दो साल का ऑन पोस्ट उनका एक्सपीरियंस हो, होना चाहिए यहाँ पे। सैलरी की बात करें तो thirty six thousand five hundred ninety two rupees salary हो जाएगी और thirty eight years maximum age मांगी गई है यहाँ पे। तो इस तरीके से है दोस्तों। देखिए नीचे लाइन एक लिखी हुई है इसी टेबल के नीचे, तो जिसका मतलब ये है कि इस सैलरी के साथ आपको जो भी एकोमोडेशंस वगैरह होते हैं वो भी मिलेंगे, फूड्स वगैरह जो मिलते हैं जो है डिपार्टमेंट की तरफ से, जो भी अदर बेनिफिट्स जो भी मिलने चाहिए आपको वो यहाँ पे सब मिलते हैं। अच्छा, यहाँ पे क्या है दोस्तों, कुछ और भी चीज़ें हैं। देखिए एक रेड कलर से ये जो लाइन लिखी हुई है, for the post of assistant engineer and maistry the candidates have the additional requirements as per annexure one and two respectively has given added the advantage. देखिए है क्या, अगर जितनी मैंने अभी आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन बताई ये आपके पास हैं, दैट इज़ गुड. अगर आपके पास और एक्स्ट्रा कुछ है तो उसके लिए आपको वरीयता दी जाएगी। तो वो एक्स्ट्रा आपके पास क्या रिक्वायरमेंट्स होनी चाहिए जो कि इनको यहाँ पे है, नीड है उस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए आगे लिखा हुआ है। फ़िलहाल ये जो देख रहे हैं ये नोट है एप्लीकेंट्स के लिए, तो इसको आराम से आप पढ़ लीजिए। और अभी मैं फ़िलहाल आपको बताऊंगा अभी थोड़ा सा, तो पहले आगे आगे चलते हैं कि रिक्वायरमेंट्स क्या हैं। देखिए एनेक्सर वन जो ये देख रहे हैं आप, यहाँ पे असिस्टेंट इंजीनियर जो कि सिविल से होगा तो उसके लिए कुछ रिक्वायरमेंट्स दी हुई हैं, ठीक है। तो ये जो रिक्वायरमेंट देखिए मैं थोड़ा सा ऐसे करके बता देता हूँ जूम पे, तो ये आप आराम से पढ़ सकते हैं। और उसके बाद आगे चलेंगे। देखिए ये जो माइस्ट्री की डेजिग्नेशन थी उसके लिए यहाँ पे कुछ क्वालिफिकेशंस और रिक्वायरमेंट्स लिखी हुई हैं, तो आप इनको आराम से वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं, आपको पता चल जाएगा। क्योंकि आप उसी लाइन के स्टूडेंट हैं या, या, या जॉब करते हैं उसमें, तो आपको ये सब चीज़ें समझ में आएंगी कि ये क्या है और ये आपके पास होनी चाहिए। उसके बाद फ़िलहाल ये जो नोट ऊपर लिखा था, तो नोट यहाँ पे देखिए बताते हैं कि ये क्या है आप सभी के लिए। फ़िलहाल इस नोट में देखिए एक लाइन जो ऊपर की बहुत ज़रूरी है, ये जो एप्लीकेशन फॉर्म है और आपको उसको जो है अप्लाई करना होगा, तो ये फ़िलहाल ऑनलाइन मोड से नहीं है, ये ऑफलाइन मोड है। और बस यहाँ पे ऑनलाइन मोड इतना होगा दोस्तों कि जो आपको फॉर्म का भरने का जो सारा है वो प्रोफार्मा आपको इनकी वेबसाइट पे मिल जाएगा, ठीक है। तो वेबसाइट आपको दिख रही होगी ऊपर, जहाँ पे मैंने आपको फ्रंट दिखाया था पेज, वहाँ पे होगी। अभी एक बार और दिखा दूंगा। तो देखिए यहाँ पे ये जो फर्स्ट लाइन है, यहाँ पे लिखा हुआ है submit their filled application download form, जो कि यहाँ से वेबसाइट से कर सकते हैं। मालाबार सीमेंट्स की जो वेबसाइट है आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए, उसको सारा फिलअप करके ये नीचे जो आपको एड्रेस दिखा हुआ है इसी एड्रेस पे आपको सत्ताईस मई जो कि इसकी लास्ट डेट है उसके पहले आपको यहाँ पे पोस्ट के द्वारा सेंड कर देना है। तो इस तरीके से यहाँ पे सारा सेंड होगा। और फ़िलहाल यहाँ पे जो भी आप एप्लीकेशन भरें उसमें अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी ज़रूर डालें, उसी से आपको कांटेक्ट किया जाएगा। तो बस यही एक जॉब की अपडेट थी आप सभी के लिए दोस्तों, और बेस्ट ऑफ लक।